हलो सर, सर असी एटिटी दे सेंगिट पेपर दी तायारी कितना करिए? सर सेल्फ सड़ी करना सही रहेगा? सर कोचिंग लेली यह सी? सर कोई बेस्ट बुक सी दस दो तुसी? सर कुछ अच्छी सी एडवाईज ही देदो पड़ा नहीं जा रहा? तो ठीक है डियर, मैं अनमोल अरोडा सर हाजी रहा थोड़े सामने एना सारे कोश्चन्स ये आंसर देन देली मैंसेल्फ अनमोल अरोडा सर मैं अब बहुर पंजाब तो थोने प्रोपर गाइडेंस दिन वाला हां कि how to prepare for ETT सेंकिट पेपर या ETT कैड़ तो डियर, सब तो पहला था सानों इस दा सक्चर समझना पएगा ऐसे सक्चर देविच की है, देखो ये थोड़ा जो पेपर आना है, वो 100 मार्क्स दा है and 100 ही थोनों मिनेट्स मिलनगे, means 1 minute for 1 question because 100 ही questions है थोड़े ली ठीक है, 1 question, 1 mark दा है, बहुत वधिया चीज है and सब तो वधिया चीज की है, इस देली कोई negative marking नहीं है but ये नहीं है कि हूं तुसी तुक्के लगाने शुरू कर दियो, तुसी तुक्के भी नहीं लगाने है सब तो best तरिके नल पेपर attempt करना है, कितना करना है, वो सारी थी, सारी strategy मैं थोड़े नल डिसक्रस करने वाला जरा देख लो, आज थोड़े ली की की discussion होन वाली है, एक proper strategy कि how to prepare for ETT second paper ETT दे second paper दे तायारी कितना करिये, students दे माइन दे विच बहुत सारी question है, तो सारी questions दे जवाब दियांगा How to do self-study, असी self-study अगर करना चानने है, तो असी कितना करिये, सर असी coaching नों afford नहीं कर सकते, तो असी self-study करना चानने है, कोई issue नहीं है एस तो इलावा कि coaching compulsory है, ठीक है, अगर coaching compulsory भी है, तो अनू केड़ी गलना दा त्यान विच रखन दी जरूरत रहेगी या कुछ special advices, जो कि मेरी तरफ तो रहनगी है, जुना मिचो आलमोस तरीके में खुद अपनाना है, तो असी भी उसते विचार कर सकते हो, अगर बद सकते हो पाई देखो जी है ना थ्वटे सारी questions दे, जवाब देन तो पहला, एक गल मैं तो अनू एतो clear करनी चाहूंगा उन्हों गल कुछ हैदा है, कि जो सानू advice देन जा रहे है, कि जो उसते advice होईगी, और reliable होईगी, कि यसी उसते विश्वास कर सकते हैं तो जरा होन मैं उसते बारे विच्छी discuss करांगा, एक single minute मैं उसते फटली लगाँगा दिखो डियर, मेरी जो qualifications है या जो मेरी कुछ achievements है, मैं पहला उसते गल करांगा उसतो पिछले विच्छा फिर भी थोड़ी बहुती त्यारी किती होई सी थी टाइम्स मैं seated qualified हांजी, ठीक है, more than three years दा teaching experience है बहुत लंबे समय तो तुसी भी मैंनों जान देओ, ठीक है, नहीं भी जान देओ, तो कोई new subscriber है, तो जान जाएगा future में education जो है, मेरी है, एंड दिखो, H2V first attempt देविच qualified हां, तो ठीक है डियर होना सी जो है, प्रोपर discussion स्टार्ट करते हैं, ऐसे पॉइंट ते अग्गे वद्दे हैं जरा, तो दिखो, सब तो पहली गल, हुन जिदांग में तो नहीं डिसस करने जा रहे हैं, और एगी थोड पॉइंट थोड़े सामने आ चुके है, कि you need appropriate guidance, time table और relevant data, कि देखो, कोई issue नहीं है डियर, कोई self study माड़ी नहीं होंदी, जो एनने सारे exam, एनने सारी achievements थोड़े सामने रखी हैं, वो थोड़े सामने ऐसे करके आई हैं, क्योंकि मैं self study वे ज़्यादा बिलीव करदा सी, ठी अच्छा कि इसी coaching लेए, कोई issue नहीं है, सहर एक point दा थोणों answer मिल जाएगा last तक, तो देखो dear, अगे जो गल अन्दी है, हुन थोणों एही गल है, सब तो पहला थोणों एक appropriate guidance चाहिदी होएगी, देखो self study चड़ो, coaching institute से विच्वी बच्चे पड़ पड़के, 15-15 वीवी 1000 बच्चे पड़ पड़के, क्यों उन्हा विच्व सारे successful क्यों नहीं होंदे, क्योंकि उन्हा कोल एक appropriate guidance ही नहीं है, चाहिए उन्हाने coaching लेल लही है, उन्हाने एक proper time table ही नहीं follow किता, एक relevant data ही उन्हा कोल नहीं सी, उस तो बाद भी हो coaching center नो जोइन करन तो बाद भी हो रह ठीक है, ऐस तो इलावा अगर आप अगल करिए, तो next वन्हों जो 93 रखना पएगा, अगर तुसी अपने आदारते prepare होना चाहन देओ, what to study and what not to study, कि की तुसी पढ़ना है and की तुसी चड़ना है, हना, असी की कर देया, असी exam oriented syllabus ते focus ही नहीं कर दे, असी पता नहीं की की पचर तयार करो, उस सारे दा सारा तोड़ा exam oriented होना चाहिदा है, एगल तुसी 93 रखनी पएगी है, पहला देखो, सब तो पहला ओही करो, जो थड़ी exam दस ले, बस है, उस तो बाद किदर होर साइड थे, अगर तुसी उन्दे विच परफेक्ट हो गए हो, पहला exam oriented थे, तो थोनु कटो कट, तेंतो चार महिने दा एक समा चाहिदा होएगा, ताहीं तुसी एक appropriate तयारी कर सकते हो, next is, थोनु एवी गलते आनवेच रखनी पएगी, कि थोनु जो भी पढ़ना है, ओ आउटलाइन्स ते याद आरती नहीं पढ़ना कि बस बारो बारो पढ़लिया, प्रेज़ेंट एने, कि बस इस ऐफिशेंट थोड़े लिए लग जी साड़ा प्रेज़ेंट टोपिक हो गया, एधा प्रेज़ेंट नहीं करना, हाना, ताहर एक चीज उस टोपिक दे विच जाना पएगा, हार एक चीज समझने पएगी, ए भी नहीं है कि तुसी फाल तु कि तुनू पता ही नहीं है, तो उसी आज इस नूँ पकड़या, कल एक मिशन नूँ पकड़या, लगा अतारबा सैमी फालतू दी गलना देपच लगे होई हो, जिस ती तुनू जरूरत है, उससे नूँ एक सीमित रखो, आज थोड़ेकल एक टोपिक देदा 10 बुक्स है, एक सब्जेक्ट दी, एक की बुक है, तो ओ चीज की है, थोड़ेकल, ओ चीज फिर थोड़ेली प्रॉब्लम क्रियेट करेगी, टेक टाइम तु सिलेक्ट बेस्ट बुक्स एंड कोचिंग सेंटर, देखो, चाहे तुसी पहला अपनी सेल्फ सड़ी करना चाहाँ देओ, उस चाहे थी है, एक अगर तुसी कोचिंग लांदी विच्छा रख देओ, तो तो अनू लगता है कि हाँ, मैंनो कुसे सब्जेक्ट दी कोचिंग लैनी चाहे थी है, पूरे आलोवर कोचिंग लैनी चाहाँ दिए, तो उनना दिलिए एक बेस्ट बुक्स सेलेक्ट करन तो बा सब्जेक्ट वाइस उसी पूरी पूरी प्लैनिंग के इस तरीके न चला सकते हूँ अगर आप अगल करिए तब सब्तों पहला जो थोड़े सामने कंसेप्ट आ चुके है ओल सब्जेक्ट्स एंड देर वेटेज एक चीज़ हो रतिया नविच रखे है जी अगर एस स्टेजी समझ आगी न तो उस तो बाद कोई इशू आए गई न ठीक है क्यों क्योंकि सारे दा सरा डिपेंड यह अंदेत करता देखो थोड़े दी जो सब्तों पहला सब्जेक्ट है अगर आप अगल करिए जो सारे पंजाबियां दी एक शान है हाना सडी मा पाशा सडी मा बोली वह पंजाबी ऐस तो बाद हिंदी है इंगलिश है सस्टी है साइन्स है और मैथेमेटिक्स है इस सिक सब्जेक्ट है स्लेबस कोई काट नहीं है मैंनू भी पता है थ्वनू भी पता है एक स्टेजी लेके चलांगे तक कुछ कुछ करा पामाँगे ये निता अधरवाइस बाकी विदा कोचिंग लेके सारे-सारे सारे सेल्फ सडी करके तयारी कारी रहे है बट स्टेजी नहीं है थिक है अगर मैं इस तो बाद करा है पंजाबी 30 15 marks दिये है, Hindi V 15 marks दिये है, English V 15 marks दिये है and SST V 15 marks दिये है, HR सबेट 30 15 15 and 15 marks दिये है, Science 30 20 marks दिये and Mathematics V 20 marks दिये है, हुँन अगर मैं गल करना तुसी focus skills गलते करना है, दिको पंजाबी, Hindi and English जरा त्यान दिता दुसी, केसी इस दे, तिन्मो 15 15 and 15 marks दिये नहीं, जरा इस दे उननों तोटल करिये तो ए हो गया जी आपने कोल टोटल 45 मार्क्स असी इस ते फोकस क्यों नहीं गर दे साड़ी विच कमी एहीत है केंदे या जी पंजाबी था साड़ी माह बोली है जी हिंदी तो हमारी मात्री भाषा है इंग्लिश इस माई मदर टंग बोत वधी है जी है था बट फोकस करो 45 दे विच चाली मार्क्स तो तुसी इत्थो इंगे इन करन दी कोशिश करो चलो 40 भी नहीं तो 78 नंबर या कटो गट भी 55 ता चीव करो किसे भी हाला दे विच अगर 55 नंबर तुसी इत्थो लेगे भी मन के चलने थोड़ी कैटेगरी है तो पैंती तो नोगे लि मिल जानवाला है तो उसी रेस दे वेच बने रहोगे अधरवाइस पिछड जाओगे कैटेगरीज दे बेनिफिट मिलदा रहेगा उत्वननों भी पता है उमेननों भी पता है ऐस तो इलावा उनमें अगर गल करना है तो देखो ए चीज नहीं है कि उस सब्जेक्ट माड़ एक लिस्त थानू देओ तो देखो डियर पहली गल कि मैंनों किसे ने पैसे नहीं देते मैंनों किसे पब्लीशर ने फोन करके नहीं किया कि तुसी साधी बुक दसो यह साधी बुक दी परमोशन करो थ्वाड़ी इच्छा होए तुसी परचेज कर सकतेओ एंड मैं सब तो एक में जीज़ कि थ्वाड़े कोला आलमोस बुक से होन गियां बस उसनों एक डिरेक्शन दिनाली उसकरने एक स्टेजी दिनाली उसकरने सब तो पहला मैं गल करना अपनी मात पाशा पंजाबी दी कोई वी एक पंजाबी वियाकरन लेलो जी 12th class दी वी पंजाबी वियाकर मिल रहा है तो ठीक है डियर अगे बदो लगबागे कोई बुक थानू एक अपनी गली मौले दे किसे वी सूडेंट को लो मिल जान वाली है और हो सकता है थ्वाड़े कोल भी काफियां कोल होएगी इंगलिश दी इंगलिश दी बुक्स देखो चाहे लूसेंट दिया है चा काफी यह बदी है ठीक है ऐस तो इलवा कोई वी थ्वाड़े कोल है एग नहीं मैं कहरा है सिर्फ तुसी एगी परचेज करनी है नई डियर मैं कदे इस चीज देलिए नहीं निंग कांगा कि तुसी एक स्पेस्विक बुक नूँ परचेज करना ही करना है थ्वाड़े इच बुक्स भी काफी वदिया है ऐस तो इलावा तामी संतुष्टी ना मिले ग्रेजुएशन लेवल ते चले जाए हो बट पहला इस ते फोकस बना ले हो एदा इना पज्यों बगे दिया ठीक है फिर ता बस चटो जी गल हना ओचीज हो नहीं माली ज्यादा प्रफेक्शन मिल नहीं वाली है अगर तुसी बेसिक छड़के अग्य बदी जा रहे हो हाईर लेवल ते मैथेमेडिक्स दी गल करिए मैथेमेडिक्स देखो वापिस होई गल करना चाहांगा अप्टू टेंथ लेवल दी बुक्स बहुत वदिया है अगर तुसी फोकस कर सकते हो नाइन्थ अगर तुसी देख सकते हो देव जोती वालें दी बुक्क है वो काफी वदिया एंड़े ज्यादा तर सीबीसी स्कूल से विच ज्यादा यूस होनी है एन्थ विच उनना थोन्हों एक मैटर थोड़ा ज्यादा हो डेप्थ देविच मिलेगा अगर पढ़ना होई पर पहली चीज मैं थोन्हों एही ग पहल करां तो लूसेंट अरिहंत आरार भी दी बुक्क कोई वी थोनों मिल दी आरार भी जो एक्जाम आन दिया ना बैंक दाउन देविच वी काफी वदिया एक ग्रैमर दित्ती हों दिया है यह कोई वी होर इंदी दी कोई भी एक व्याकरन आप देख सकते हो इसके रिगा सोच रहे हो एक गलत रास्ते ते चाल रहे हो बहुत जादा अगे पच्ता होगे जाके अगर तुसी सिर्फ थियोरी पार्ट सिर्फ ते सिर्फ एंदे ते डिबेंट रह रहे हो ठीक है तो नूँ कुछ वड़े लेवल दे करना पाएगा स्वरन दिखों मैं खुद दास रह जादा मैं कहा रहे हैं 10 परसेंट भी एक रोज आए तब बहुत बैटर है एंड एक चीज़ ओर त्यान मिछ रखे है जी जो एस स्टेजी दिना थोटे सामने वीडियो आई है न हाले तक नाता है हो जी एट टी दे सेंकिट पेपर दी प्रेपर दी प्रेपरेशन दी वीड बस देड तो दो जी भी नेट लगेगा एक देन दा सिरफ और ना मिल लगन वाला तो सारी जी सारी बुक्स फ्री दे विच डाउनलोड कर सकते हो अगर नहीं मिल रही है ता ऐस तो इलावा अगर मैं गल करां काफी सारी जो है युनिवर्सिटीज दी एप्स भी है ठीक है अगर मैं गल करां तो वह एक पॉइंट एवी है कि देखो कुछ बुक्स ना मैं भी शेर कर दूंगा टेलिग्राम दे चैनल ती आज ती डेट दे पेच तो नो मिल जान गियां ता ओ तुस्य की करना है टेलिग्राम दा चैनल जिननने जोईन नहीं किता होया ओ हल्ले भी ज टेलिग्राम चैनल दा लिंक है फेस्बुक दा पेज लाइक करके रहो इंस्टाग्राम ते सानु फोलो करके रहो तांकि थो आनो सारी इसारी इंबोरेंट अपडेट्स तो नो ते मिल दिया रहे हैं ठीक है तियर रग्गे वधिया एं कुछ अग्गे दिसक्शन नो स्टा करना चारे है कि मेरा टाइम वेस होएगा अगर मैं सौरा इनना सौरा डाठा कोलेक्ट करके लेके आऊंगा एंड देखो नोर्मल जी गले सुडेंट्स अगर तुसी बुक्स खुल्ददी भी परचेज कर देओ काफी पैसे थ्वंडे लग जानवाले हैं इसे विच कोई इ कि देखो अगर तुसी मेरे अनुबवान दे नाल अगे बाद रही हो या तुसी भी होर मिंस थ्वाड़े भी अनुबव हो सकते है ठीक है तुसी भी अपने अनुबवान ऐसे वीडियो विच बिल्कुल शेयर कर सकते है एस वीडियो दे कमेंट बॉक्स दे विच कोई इश साम बहुत नस्दीक आ चुक है तस हम दुजियां दे अनुबव लैज लेने चाहिए तक कोचिंग इंस्टीचूट माड़ा नहीं है देखो डियर इस ते इस ते नाल रही इंदे मैं थोनों एक पॉइंट होर दास देना चाना कि साड़ा भी एक एक एटिटी दी दा सैंग हो कि सुडेंट से नू पीड पान धिया थाड़ा एनना सारा स्लेबस होंतों बाद हर एक चीज नोट करने सुडेंट से लिए बहोत प्रोलम हों दिया सुडेंट स्लेच ले輯दा करीज कर agtर नहीं पान दे बस नोट करी जा रहे है करी जारह यदा टाइंव बेस नहीं हों से ऐसे विच जदो ऐसी मिशन साट किता सी एविला कुछ 100 V plus वीडियो दा मिशन लेया सी बट डियर मैं जनू 10 दी होई काफी खुशी हो रही है कि इस दी विच थटली 200 प्लस वीडियो लेक्चेस एड हो जानगे अगर मैं गल करां एस दी विच अगर मैं गल करां जो सब तो एक बड़ा benefit ये time सेविंग होंदी है ठीक है ये time सेविंग है थुर्डा time consume नहीं कर दिया देखो live classes दी सब तो बढ़ी एक problem की है लाइव क्लासिस दे विछना, सूरेंट से लगबग 30-35% टाइम वेस्ट होंदा है, चोकि रियलिटी है, और मैं आपने एक्स्पिरियंस देना बोर रहे हैं, थोड़े भी चो काफी सारे सूरेंट से जान दे भी होंगे, देखो किन्ने के डाउट सोंदे हैं, साथे बहुत ल व्याइडे टील एक्जाम है, जोड़ो तक थड़ा एक्जाम होनी जाना, एवन उस तो भी कुछ दिन बाद तक, वो जो है, अपनी TET बज़र दी एप्लिकेशन ते अविलेबल है, टेट बज़र दी अप्लिकेशन दे लिंक, एस विडिए दे दिस्क्रिप्शन दे विच तुसी जाके उत्थों डाउनलोड कर सकते हो, प्ले स्टोर ते अविलेबल भी है, and Apple Store वाले स्पेशली सड्डे तो लिंक ले सकते है, Apple Store ते भी एप सड्डी ओन अविलेबल हो चुकी है, अगर मैं गल करें इस तो बात, दिखो, एनना सारे रीजन्स दे करके, यह कोई अशंका नहीं हो रही है, कि यह कोर्स पंजाब दा एक नमबर वन कोर्स है, ETT दे सैंकिट पेपर दिली, क्योंकि यह आल्मोस सारी जिस सारी जरूरत हैं देविछ, थियूरी पार्ट ता सी कवर करवाई रहे हैं, अब उससे नाल दिनाल सी MCQ पार्ट भी कवर करा रहे हैं, एक बार जरूर आप दे विजिट करना चाहें, तुस्वी कोर्स जॉइन करना चाहन देव, चाहें नहीं करना चाहन देव, थो अनूँख पता चलेगा, कुछ कमेंट साथे सामने आए जिए कि साथे मीन्स एकल कह सकते हो कि साथे results बोल दे है असी कुछ हदा नहीं कह सकते है कुछ students ने especially साथे सामने कुछ गलना रखिया सी तब मैंनों भी कुछ लगया मैंनों भी अना टाइम नहीं लगया कि थोड़ेली मैं हजारां दे हजारां कमेंट से इकठे कर दिन दा बट कुछ ना कुछ है जिनादे मिननों लगया कि हां really appreciable है जिनादे मिरकुल सामनी कमेंट आई भी है जरूर उस तेली मैं share कर रहे है थोड़ेनल जरूर तुसी विनननों एप्रिशेट कर सकते हो ठीक है डियर अगर आप अगल करिए उन अगे वद्धिया जरा इस तो बात अगे गल अंदी है जरा नेक्स पॉइंट ते हुन फोकस कर दिया देखो सुर्वेंट से मन्द विच की हुंदा है कि असी एक बुक नों रीड करिए और उसनों दस वार रीड करिए ऐसती बजाए असी की करते हैं ए बहुत चीज़ा अगर तुसी अदना करते हो बहुत वद्या चीज़ा है एक बुक नों दस वार रीड करना किते ज़्यादा वद्या है बजाए कि दस बुक्स नों एक वार पढ़न दी दिखो साथी सब तो बड़ी प्रॉब्लम ही है कि उसी बहुत सारी यां बुक्स मार्कीट दे विच वी कठियां करके ले आएजी हुन असी ना साथी कोल टाइम ही नहीं पढ़न दा अगर पढ़ रहे हैं ता ऐस तरिके नाल नहीं पढ़ रहे कि हाँ साथा बेनिफेट होए असी उसनों उल्टा एक आपनी ते टेंशन बनाके बैठ गया ठीक है पहला क्योंकि तो उसी पहला बैस बुक्स लेक्ट नहीं गिती हुन उल्टा बर्डन वदी जा रहे है एक्जाम दा टाइम नड़े आई जा रहे है देखो यह फिर प्रड़म ताइक रिट करेगा इंदे विच कोई शक नहीं है ठीक है तो एस तो बैस की है हमेशा एक टीचर ते बिलीब करो डियर हमेशा मेरी रियल लाइफ दी सिच्वेशन तो एक्स्पिरियंस निकल के आई है एक टीचर ते बिलीब करो पहला ता बिलीब कर रहे हो तो पहला बिलीब करन तो सोचो कि एस परसन को नोलेज है एस परसन ना टीचिंग स्टाइल सही है कि ए परसन उनुर वाक्या विच रियल ते मिंज एक एफेक्टिव नोलेज दे रहे है ताहीं उस्ते बिलीव करो, एक सिंगल इंस्टिचूशन दे जिस्ते उसी बिलीव करन जा रहे हो, कोई फिंस्टिचूट है, मैं नहीं कह रहे है कि टेट बजर दे बिलीव करो, कि हाँ थोनों फोर्स किता जा रहे है कि नहीं, टेट बजर दे बिलीव करो, नहीं कहने दा डि इस तो इलवा कुछ स्पेशल एडवाइज जिनना दि तुसी खुद डिमांड किती सी कि सर असी बहुत पटकते हैं सही पता ही नहीं है कि स्टेजी करने ही साड़ेली एक स्टेजी प्रोपर किस तरीके ना लगे बन सकती है यह सानू कुछ और गलना है इस तो एकसा भी कुछ तो इस दिली एकर मैं गल करां देखो सब तो पहली चीज देखो आज ता टाइम में ज्यादा तर ओनलाइन सडीद आऊ चुकिया है चाहे तुसी ओनलाइन कोचिंग देखोगे चाहे ओफलाइन कोचिंग मींस क्लास्रूम कोचिंग देखोगे जाधा इफेक्टिव सकते हो जो मैं खुद रियल लाइफ देविच अपना ना जदो मैं वीडियो लेक्षर देखने हो देना 90-95% केस देविच मैं इयरफोन लगा के ही देखता हां क्यों क्यों कि असीना कितर पटकता नहीं है सब त्यान वोल्यम थोड़ी जी हाई रख्या को एविन यह फुल क सब्सक्राइब कर दो हां सिच्विचन देख से दियो तो मींस थवाड़ी बाहर पटके गए नित्यान तुसी एक मींस कह सकते हो कि एक सेंटर रहोगे उस तड़ी सेंटर रहोगे जिसते रिकार्डिंग तुसी पढ़ रहे हो एवोई करो डिस्रक्शन नो सुसाइटी बु बलान दिये जाओ बट एक फिक्स ताइम दिली जाओ टाइम देखके जाओ कि अगला भी कलनू कहेगा ठीक है आज तुसी उसनी मैरी से नहीं गए कुछ इंपोर्डेंट सी थवाड़ी बट कलनू अगला तो बुलाएगा जदो उस पोजीशन ते पहुंच जाओगे अगल बोट एक डिस्ट्रेक्शन वाला काम में भी कर रही है और सि यूट्यूब चैनल ते ना अन्यों सोरी चैनल सब्सक्राइब किते होए ना यूट्यूब से कि कुछ सेंकड़ें अंद भी चैनल है एंड रिलाइबल ही नहीं है असी एक बार उनना यूज किता असी उस वीडियो कम्लीट हो जाए टर्न ओफ करना अन्यसेसरी नोटिकेशन हो तो अनुख फील होएगा कटो गाट तुसी पंजा चैनल होजे रखे होंगे कि जड़े अन्निसेसरी है तो अनुचाहिदे ही नहीं है और तुसी डिली उस्ती नोटिफिकेशन ही साइड कर दे जा रह थवड़ी-वीक्नेस की है थवड़ी-स्तैन्थ की है जीज हमेशा त्यानवेच रखनी है नहीं है दूसरे दी वीकनेस ओ है तो मेरी भी-वीक्नेस ओ गएगा ताहीं तुसी अग फिद्ज पाउगे रिवाईज करो वीकली देखो मैं साठे पेड़ पेट इस सूड अर वा वीडियोस देवे चेस जालते फोकस करदां, डियर, तुसी अग्गे ना पजो, जो तुसी पढ़ रहे हो, जिन ना पढ़ रहे हो, पहला उन्दे दे फोकस बनाओ, उसनों रिवाइज करो वीकली, संडे दे संडे, मंडे दे मंडे, ट्यूज़दे दे ट्यूज़दे, जो अपनी रिवीजन करया करो, अग्गे पजनाल, कुछ नहीं हो ना, जो करो, उसनों ना वधिया कर दो, कि अगले टोपिक्स भी किनने विच्छों, तुसी खुद ही आइडिया लगा के उथे, क्लियर कर जाओ, चाहिए तुसी टोपिक ना किते हो, ओर्गनाइज सटी तुसी टोपिक ना विच्छा है, क्योंकि मेंनों कुछ नहीं आँदा, या उसनों कुछ नहीं आँदा, तो हुन आसी एक दूसरी दी हल्प करांगे, ओ कहेगा नहीं, ओ मजाक नहीं उड़ाएगा, तैनों ए नहीं आँदा, कदे किसे फ्रेंड ने थे तुसी नहीं जादा माइंड दे विचो बैठता है, क्योंकि अगला थोटे तो कुछ न पुछेगा, एक कुछ न थोटे आड़ गया, तो अगला दस कुछ न आड़ादेगा थोटे सामनी, बट थोटे मनवेच क्योंगा, कि मिन्हों नहीं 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 आँदा नहीं है, उस वाट टोप बस लेबस उनना दिलिया लग होएगा, अपनी रेगुलर जो है, ब्रेक्स विलो, ए नहीं है कि तुसी लोगा आतार पड़ो, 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 एदा भी नहीं करना, पड़ो, बट एक तरीके ना पड़ो, रेगुलर ब्रेक्स लो, अगर बहुत जाधा पड़ चुके हो, संडे रिवीजन करो, सारे दे सारा मैटर दो, तेन कंटे दे विच ठीक है, अगर जाधा लगाना है, कोई और दिन पकड़ दो, एंड, दिखो, दस या पंदरा दिन बाद न, एक वदिया जी ब्रेक रखो, एक वदिया जगा ते कोम्या आ सब करेंगे, सब तो में चीज़, प्लैन योर एक्जाम डे, डियर, मैं तो रहे जगाना, एक लाइफ दा एक्स्पिनेश शेर करना चाहूंगा, बिल्कुर रियलिटी है, अगर मेरा लेक्चर ना त्यार होए न, तब मैं सूडेंट्स नो कहा देना, कि आज थ्वाड़ ल सब तो वड़ी प्रॉब्लम ही है, जिस दिन तुसी एक्जाम डेन जाना है, अगर थ्वाड़ एक्जाम हंड़र मिनिट्स था है, तो एह हो जी स्टेजी बनाओ, कि तुसी 90 मिनिट्स थे वेच उसनों प्रिपेर करोगे, और ठीक ही उन्दा है, साड़ा हंड़र मिनिट्स वड़े हो जानगे, बच्चे की कहनगे, मामा, तुसी एस करके नहीं पढ़ाई किती, यह एस करके टैस्क नूँ क्रेक नहीं किता, एस कर के उदो टैस्टी तयार ही नहीं किती सी, किसी छोटे सी, दादी-मा, दादू, नाना, नानी, किसे नुछ उनु आप दिन दे, मैं एक माँ हाँ, डियर एक लाँ, दूसरी साइड तो भी लिखे हो याँ, कि मैं एक पिता हाँ, दिखो डियर, रिस्पोंसिबिलिडीज निभाओ, बच्चे वी थ्वड़े समझ दे है, उत्वानू कदे सीज देली, ठीक है, हो सकता है, कदे उना दे मन दे विच कोई मन मन पैदा हो जाए, जल्दी समझ जानगे डियर, तक कुछ एक या दो मिनने देली बच्चे नो भी दुसी रिकेस्ट कर सकते हो, अगर ना सुनन ता मेरी ये वीडियो सुना आदेनो अना अनू, अगर कारते विच सासुमा नहीं मन दी, तक दो मिनने मन देलो डियर हो ना कलो, थोड़ा वो ता कॉंट्रिबिशन भी करो, ना देना हाथ बगेरा बठाओ, बट जादा रिस्पोंसिबिलिटी जोना नो दे दो एक बार, बाद वेच ओवी खुश रहनगे, हना, यू कैन विन एफ यू वांट, ता ए चीज है, कि तुसी जित सकदे हो, बट कदो जदों तुसी चाहंदे हो, जजबा रखो, हर पल जितन दा, क्योंकि किस्मत बदले ना बदले, पर वकत जरूर बदलदा है, थोमस एडिसन ने भी क्या सी, कि there is no substitute for hard work, देखो, थोमस एडिसन ने 991 वे वार बलब दी, खोजते वर किता सीगा, बट सक्सेस्फल नहीं हो पाय सी, ह सम्टाइम्स लेटर बिकम्स नेवर, नेवर, एंड नेवर, ता डियर, अपनी फर्स अटेंप्ट नू अपनी फाइवल, फाइनल अटेंप्ट बनाओ, एक डिगल डियर, मैं अपनी लाइफ देविच सारे सुरेंट्स तना एगल शेयर करदा, इफ यू वांट तो दो सम् वदिया थ्वाडी लाइफ दे विच रिजर्ट्स निकल के आनगे, डियर, एक गलत है, होन मैंनो यह दस्तन दी जरूरत नहीं है कि थ्वाडी ली एए वीडियो क्यों लेट हुई, तुसी आउटबूड खुद देख चुके हो, अग्गे दा खुद रिसाइड करना है, प तुसी आपने कुछ स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स थे कोडिंग भी पेट को जोईन करना चाहन दे हो, 9710050500 ते कॉंटेक्ट कर सकते हो, एंड इस तो इलावा अगर मैं गल करा, तो देखो डियर, मेरा परपस हमेशा तो क्वालिटी एंड क्वांटिटी देना भी सिगा, पै तो तक मेरा एम है, तो तुसी मेरी वीडियो सुन रहे हो, तो एननीक गल्त तुसी भी त्यानुच रखे है, जे एक्जाम नूँ प्रोपर प्लैन करो, हुने करो, हुने आपनी कोपी पैन लेके बैठो, एंड ये नहीं है कि सिरफ बस कोपी पैन ते डिक्के छड़ता, करन दे विच लगे है, मेरी पूरी जी पूरी टीम, ऐस देली तयार कर रही सीगी, एंड उस तो बाद ये आउटपूट थो नूँ थोड़े सामने रखी है, तो डियर, हुन अगे दा फैसला थोड़ा है, किस तना ना तुसी प्रेपरेशन करनी है, ओके डियर, हुन ऐस वीड सिगा, इस माई प्रोमिस दियर, बाबाई, टे